Dear student, welcome back to my channel study seven point zero पे आपका स्वागत है। तो यदि आपने हमारे YouTube channel study seven point zero को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो हमारी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें तथा आप हमारे चैनल का एक हिस्सा बन जाएं। आप हमारी चैनल से क्लास टेंथ के जितने भी नोट्स हैं सारे सब्जेक्ट का नोट्स ले सकते हैं तथा क्वेश्चन बैंक और मॉडल पेपर सारे चीज़ यहाँ से ले सकते हैं। चलिए हम शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। स्टूडेंट, इसमें हम टोटली फोर्टी क्वेश्चन देखने वाले हैं जो कि all to all subjective question है, जो आपकी एग्जाम में पाँच नंबर, दो नंबर या छः नंबर के जब क्वेश्चन पूछे जाते हैं, टॉप vvi question है इसमें। तो चलिए हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है, क्रांतिक कोण किसे कहते हैं? क्रांतिक कोण किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर आपको लिखना है, जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अभिलंब से परे हटती है, अर्थात विरल माध्यम में बना आपतित कोण कोण आर सघन माध्यम में बने आपतित कोण कोण आई से बड़ा होता है। यदि विरल माध्यम में बना आपतित कोण एक समकोण के बराबर हो जाए तो इसके सापेक्ष सघन माध्यम में बना आपतित कोण क्रांतिक कोण कहलाता है। क्या कहलाता है? क्रांतिक कोण कहलाता है। चलिए यहाँ से क्लियर है। अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दूसरा। क्वेश्चन नंबर दो बोल रहा है, पेरिस्कोप किसे कहते हैं? पेरिस्कोप किसे कहते हैं? इसके क्या उपयोग हैं? पेरिस्कोप किसे कहते हैं तथा इनके क्या उपयोग हैं? तो इसके आपको उत्तर लिखना है, पेरिस्कोप एक यंत्र है जिसके द्वारा हम अपने में छिपी हुई वस्तुओं को देख सकते हैं। सैनिक खाइयों में छिपकर मैदानों पहाड़ों को देखते रहते हैं और पनडुब्बियों में बैठे सैनिकों समुद्र तल का पर्यवेक्षण कर सकते हैं। किसी धुंध वाले दिन और वक्त फोटोग्राफी भी इसकी सहायता से की जा सकती है। पेरिस्कोप समतल दर्पणों की सहायता से बनाए जा सकते हैं जो प्रकाश के परावर्तन सिद्धांत पर कार्य करते हैं। उच्च कोटि के पेरिस्कोप में प्रिज्मों का उपयोग किया जाता है। किसका उपयोग किया जाता है? प्रिज्मों का उपयोग किया जाता है। क्लियर है? यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। नेक्स्ट क्वेश्चन हम चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड।
बोले कि समतल दर्पण में बनने वाला वाले प्रतिबिंब की विशेषताएं लिखिए। समतल दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंब की विशेषता लिखिए। तो इसकी उत्तर लिख हो जाएगी, समतल दर्पण के सामने जितनी दूरी पर कोई वस्तु हो उसका प्रतिबिंब उतना ही पीछे बनता है। समतल दर्पण में किसी वस्तु के पूरे प्रतिबिंब को देखने के लिए समतल का आकार में उससे आधा होना आवश्यक है। कितना आवश्यक है? उससे आधा होना आवश्यक है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन चलते हैं, next question, question number four, अवतल दर्पणों के उपयोग लिखिए। अवतल दर्पणों के उपयोग लिखिए। यहाँ से हमें इसकी उत्तर लिखनी है। अवतल दर्पण के निम्न उपयोग हैं। कौन कौन से उपयोग हैं? पहला उपयोग, बड़े आकार के अवतल दर्पणों का उपयोग प्रयोग और ऊर्जा के लिए किया जाता है। किसके लिए किया जाता है? ऊर्जा के लिए किया जाता है। दूसरा, इनका प्रयोग वाहनों की हेडलाइट्स, लैंपों, सर्च लाइट, टॉर्च आदि बनाने में किया जाता है। सेविंग दर्पणों के बनाने में इस इनका उपयोग किया जाता है। दंत चिकित्सक तथा विशेषज्ञ रोगी का निरीक्षण करने के लिए इनका उपयोग करते हैं। क्लियर है? तो इसका उपयोग यहाँ से आप इसको लिख लें, इसके इतने सारे यूज हैं। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर फाइव, प्रकाश का अपवर्तन क्या है? इसके नियम को लिखें। प्रकाश का अपवर्तन क्या है? इसके नियम को लिखें। तो यहाँ से उसकी उत्तर हो जाएगी, आपको आंसर लिखनी है। प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम हैं। पहला नियम, आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। हमारा पहला नियम था। इसके बाद सेकेंड नियम देखते हैं। सेकेंड नियम, जब एक ही रंग के प्रकाश की किरण किन्हीं दो माध्यमों के सी, सीमा तल पर तिरछी आती है तो आपतन कोण आई की ज्या साइन ई तथा अपवर्तन कोण आर की ज्या साइन ई का अनुपात एक नियतांक होता है। इस नियम को स्नेल का भी नियम कहते हैं। आपको याद रखनी है, प्रकाश के अपवर्तन के नियम को ही क्या बोलते हैं? स्नेल का नियम कहते हैं। क्लियर है? अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, समतल दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन प्लस वन, इसका क्या अर्थ है? समतल दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन प्लस वन, इसका क्या अर्थ है? इसका उत्तर हो जाएगा, एक समतल दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन प्लस वन होने का अर्थ है कि समतल दर्पण के जिस वस्तु का प्रतिबिंब बन रहा है उस वस्तु का साइज दर्पण द्वारा बनाए गए प्रतिबिंब के साइज के बराबर है। धनात्मक चिन्ह यह दर्शाता है कि प्रतिबिंब सीधा तथा आभासी है। क्लियर है? यहाँ से आप वीडियो का स्क्रीनशॉट ले लें। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, उत्तल लेंस के दो उपयोग को बताएँ। उत्तल लेंस के दो उपयोग को बताना है। इसकी आंसर हो जाएगी, उत्तल लेंस का दो उपयोग इस प्रकार है। पहला उपयोग क्या है? नेत्र से दूर दृष्टि दोष को सुधारने में, दूर दृष्टि दोष में हम लोग उत्तल लेंस का उपयोग करते हैं। और सेकेंड, छपाई के छोटे छोटे अक्षरों को पढ़ने में होता है। जो छोटे छोटे अक्षरों में जो लिखे होते हैं उनको पढ़ने में किसका उपयोग करते हैं? उत्तल लेंस का उपयोग करते हैं। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, प्रकाश का परावर्तन किसे कहते हैं? इसके नियमों को लिखें। प्रकाश का परावर्तन किसे कहते हैं? इसके नियमों को लिखें। इसका उत्तर हो जाएगा, जब प्रकाश किसी पॉलिश की हुई या चमकदार सतह पर पड़ता है तो यह एक सुनिश्चित दिशा में विस्तारित होता है। किसी पॉलिश की हुई सतह से प्रकाश का एक सुनिश्चित रूप से दिशा बदलने की परिघटना को परावर्तन कहते हैं। प्रकाश के परावर्तन के दो नियम हैं। पहला नियम क्या है? आपतित किरण दर्पण के आपतन बिंदु पर अभिलंब तथा पर्यावर्तित किरण एक ही तल में होते हैं। पहला नियम है। और दूसरा है, परावर्तन कोण सदैव आपतन कोण के बराबर होते हैं। कोण आई इक्वल टू कोण आर. क्लियर है यहाँ से। अगला क्वेश्चन हम लोग चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, दिए गए उत्तल लेंस, अवतल लेंस एवं कांच की एक वृत्ताकार पट्टिका के सतहों को छुए बिना उनकी पहचान कैसे करेंगे?
दिए गए उत्तल लेंस, अवतल लेंस एवं कांच की एक वृत्ताकार पट्टिका के सतहों को छुए बिना उसकी पहचान कैसे करेंगे? तो इसकी उत्तर हो जाएगी, आपको इसकी आंसर लिखनी है, उत्तल लेंस, अवतल लेंस तथा कांच की पट्टियों को मुद्रित अक्षरों के ऊपर रखकर उठाने से यदि अक्षरों का आकार बढ़ता हुआ दिखाई दे तो वह उत्तल लेंस होगा, और यदि अक्षरों का आकार छोटा दिखाई दे तो वह अवतल लेंस होगा, और यदि अक्षरों का आकार समान रहे तो वह कांच की वृत्ताकार पट्टियाँ होगी। चलिए यहाँ से क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस, हमें वाहनों में उत्तल दर्पण को पक्ष दर्पण के रूप में वरीयता क्यों देते हैं? ठीक है, तो इसकी आंसर यहाँ से हम देखते हैं, इसकी आंसर अब हो जाएगी उत्तल दर्पण को पक्ष दृश्य दर्पण के रूप में इसलिए वरीयता देते हैं क्योंकि वे सदैव सीधा प्रतिबिंब बनाते हैं। इनका दृष्टि क्षेत्र भी बहुत अधिक है क्योंकि ये बाहर की ओर वक्रित होते हैं। किधर वक्रित होते हैं? बाहर की ओर वक्रित होते हैं। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस, उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस क्यों कहा जाता है? उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस क्यों कहा जाता है? जिसका आपकी आंसर लिखनी है, उत्तल लेंस के द्वारा आपतित समानांतर किरणें अपवर्तन के फलस्वरूप एक बिंदु पर मिलती है, यानी उत्तल लेंस प्रकाश के समानांतर किरणों को करता है। अतः उत्तल लेंस की उस इसी गुण के कारण अभिसारी लेंस कहते हैं। क्लियर है। तो आपको यहाँ से इसको याद कर लेनी है कि उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस किसे कहते हैं। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह बोल रहा है उत्तल दर्पण तथा अवतल दर्पण में अंतर लिखिए। उत्तल दर्पण तथा अवतल दर्पण में अंतर लिखिए। तो यहाँ से इसकी आपकी आंसर हो जाएगी, एक तरफ अवतल दर्पण, एक तरफ उत्तल दर्पण। अवतल दर्पण में पहला, इसमें परावर्तन करने वाला चमकीला तल अंदर धंसा होता है, जबकि उत्तल दर्पण में इसमें परावर्तन करने वाला चमकीला तल बाहर की ओर उभरा होता है।
अवतल दर्पण, इसमें वास्तविक और आभासी दोनों प्रकार की प्रतिबिंब बनते हैं, जबकि उत्तल दर्पण में इसमें आभासी प्रतिबिंब बनता है। अवतल दर्पण में इसमें प्रतिबिंब उल्टा और सीधा दोनों बनते हैं, जबकि उत्तल दर्पण में इनमें सीधा प्रतिबिंब बनता है। इसके बाद अवतल दर्पण का देखते हैं। इसमें प्रतिबिंब बड़ा, छोटा तथा वस्तु का आकार का तीनों प्रकार का बनता है, जबकि उत्तल दर्पण में इसमें प्रतिबिंब छोटा बनता है। क्या बनता है? छोटा बनता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह। बोला कि उत्तल लेंस और अवतल लेंस में अंतर स्पष्ट कीजिए। उत्तल लेंस और अवतल लेंस में अंतर स्पष्ट कीजिए। चलिए यहाँ से हम देख लेते हैं, पहले पहले हम लोग देख लेते हैं उत्तल लेंस का, इसके बाद हम लोग देखते हैं अवतल लेंस का। ठीक है, पहले उत्तल लेंस का हम लोग देखते हैं। उत्तल लेंस का क्या खूबी है? बीच में से मोटा तथा किनारों से पतला होता है, अक्षर बड़े आकार के दिखाई देते हैं, प्रकाश की किरणों को एक बिंदु पर केंद्रित करता है, वस्तु का प्रतिबिंब वास्तविक आभासी तथा उल्टा बनता है, लेंस को बाईं तरफ हिलाए तो प्रतिबिंब दाईं तरफ गति करता है, इसकी फोकस दूरी धनात्मक होती है। चलिए यहाँ, यहाँ से क्लियर है, यह उत्तल लेंस का हो गया। अब यहाँ से हम देख लेते हैं अवतल लेंस की खूबी क्या है। बीच में पतला तथा किनारों से मोटा होता है, अक्षर छोटे आकार के दिखाई देते हैं, प्रकाश किरण पुंज को बिखेर देता है, वस्तु का प्रतिबिंब आभासी तथा सीधा बनता है, लेंस को बाईं तरफ हिलाने से प्रतिबिंब भी दाईं तरफ हटेगा और इस, इसकी फोकस दूरी क्या होती है? ऋणात्मक होती है। इसकी फोकस दूरी क्या होती है? ऋणात्मक होती है और अवतल लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है। चलिए यहाँ से क्लियर है। यहाँ से नेक्स्ट क्वेश्चन हम चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह हमारा है, बोला है कि वास्तविक तथा आभासी प्रतिबिंब में अंतर क्या है? वास्तविक प्रतिबिंब तथा आभासी प्रतिबिंब में क्या अंतर है? तो एक तरफ हमारी है वास्तविक प्रतिबिंब और एक तरफ है आभासी प्रतिबिंब। तो पहले हम लोग देख लेते हैं वास्तविक प्रतिबिंब के बारे में। वास्तविक प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है। वास्तविक प्रतिबिंब सदैव उल्टे होते हैं। वास्तविक प्रतिबिंब दर्पण के आगे बनता है। क्लियर है। अब इसके बाद हम देख लेते हैं आभासी प्रतिबिंब का। आभासी प्रतिबिंब क्या है?
आभासी प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है। आभासी प्रतिबिंब सदैव सीधे होते हैं। आभासी प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है। क्या बनता है? दर्पण के पीछे बनता है। चलिए यहाँ से क्लियर है, क्वेश्चन नंबर चौदह आपका क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, प्रकाश के परावर्तन किसे कहते हैं, इसके नियमों को लिखें। प्रकाश के परावर्तन किसे कहते हैं, इसके नियमों को लिखें। चलिए यहाँ से हम देख लेते हैं इसका आंसर क्या होता है। इसके उत्तर हो जाएगा, प्रकाश की किरणों का किसी वस्तु से टकराकर लौटने की घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। प्रकाश के परावर्तन के दो नियम हैं। इसके कौन कौन से नियम हैं? पहला नियम, आपतित किरण, परावर्तित किरण एवं आपतन बिंदु पर डाला गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होता है। आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होते हैं। ठीक है, अब यहाँ से हम देख लेते हैं नेक्स्ट इसका टॉपिक है। यहाँ से हम पढ़ लेते हैं कि आपतित किरण किसे कहते हैं। ये आपतित किरण किसे कहते हैं? तो किसी दर्पण से आकर टकराने वाली किरण जो आपतित किरण कहते हैं। ठीक है, किसी दर्पण से आकर टकराने वाली किरण को आपतित किरण कहते हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं परावर्तित किरण किसे कहते हैं। दर्पण पर टकराने के बाद लौटने वाली प्रकाश किरण को परावर्तित किरण कहते हैं। ठीक है, इसे हम लोग बोलते हैं परावर्तित किरण। अभिलंब क्या है? जिस बिंदु पर आपतित किरण तथा परावर्तित किरण मिलती है उस बिंदु पर खींचा गया लंब अभिलंब कहलाता है। क्या कहलाता है? अभिलंब कहलाता है। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक, आपतन कोण क्या है? आपतित किरण तथा अभिलंब के बीच बने कोण को आपतन कोण कहते हैं। ठीक है, और परावर्तन कोण क्या है? तो परावर्तित किरण तथा अभिलंब के बीच बने कोण को परावर्तन कोण कहते हैं। क्या बोलते हैं? परावर्तन कोण बोलते हैं। क्लियर है यहाँ से। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह हमारा है, प्रकाश का परिकिरण से आप क्या समझते हैं? प्रकाश के परिकिरण से आप क्या समझते हैं? हमारी उत्तर हो जाएगी, जब प्रकाश किसी ऐसे माध्यम से गुजरता है जिसमें धूल तथा अन्य पदार्थों के अत्यंत सूक्ष्म कण होते हैं तो इसके द्वारा प्रकाश सभी दिशाओं में प्रसारित हो जाता है। इसे प्रकाश का परिकिरण कहते हैं। सूर्य के प्रकाश के परिकिरण के कारण ही आकाश का रंग नीला दिखाई पड़ता है। चलिए यहाँ से आप समझ गए प्रकीर्णन किसे कहते हैं। तो आप यहाँ से इसको स्क्रीनशॉट ले लें या आप वीडियो को स्टॉप करके क्वेश्चन आंसर को लिख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह, प्रकाश के अपवर्तन नियमों को लिखें। प्रकाश के अपवर्तन नियमों को लिखें। तो इसकी उत्तर हो जाएगी, इसकी आंसर आपको लिखनी है। प्रकाश के एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर उसकी दिशा में होने वाले परिवर्तन की घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहा जाता है। प्रकाश के अपवर्तन के नियम, इसके दो नियम हैं। पहला नियम, आपतित किरण, अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। सेकेंड नियम, प्रकाश के किसी खास रंग के लिए आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या में एक निश्चित अनुपात होता है, जिसे अपवर्तनांक कहते हैं। इस नियम को स्नेल का भी नियम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्नेल का नियम कहा जाता है। तो आप इसको यहाँ से सारे क्वेश्चन आंसर को नोट करते चलें। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह, अपवर्तनांक को परिभाषित करें। अपवर्तनांक क्या है? हीरे का अपवर्तनांक दो पॉइंट बयालीस है, इस कथन का क्या अभिप्राय है? ठीक है, तो इसके हम लोग आंसर देख लेते हैं। इसके आंसर क्या हो जाएगी? इसकी उत्तर आपको लिखनी है। अपवर्तनांक किसी माध्यम में अपवर्तनांक यू की परिभाषा निर्वात में प्रकाश सी और इस माध्यम में प्रकाश की चाल सी के अनुपात के रूप में दी गई है। हवा में प्रकाश के वेग की अपेक्षा हीरे में प्रकाश का वेग कम होगा, अतः हवा से चलने वाली प्रकाश की किरण हीरा में प्रवेश करने पर अभिलंब की ओर झुक जाएगी। हीरे का अपवर्तनांक बराबर फॉर्मूला होता है कांच में प्रकाश का वेग बटा में हीरे में प्रकाश का वेग। ठीक है, तो यहाँ से हम देख लेते हैं हीरे का अपवर्तनांक कितना है, दो पॉइंट बयालीस, और प्रकाश हवा में प्रकाश का वेग कितना होता है, three into ten to power eight metre per second, और बटा में हीरे में प्रकाश का वेग कितना है, भी। ठीक है, तो यहाँ से जब हम इसको मल्टीपल करते हैं तो भी हमारा यहाँ जाता है, तो भी इक्वल टू फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो भी इक्वल टू कितना हो जाएगा, three into ten to power eight by two point बयालीस। जब यहाँ से दशमलव को हम हटाते हैं तो यहाँ से हमें क्या प्राप्त हो जाता है, दो सौ बयालीस। और जब इसको हम लोग काटते हैं तो हमें कितना मिल जाता है, one point twenty four into ten to power eight metre per second. Clear है। अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस।
सामान्य नेत्र 25 सेंटीमीटर से निकट रखी वस्तुओं को सुस्पष्ट क्यों नहीं देख पाते? सामान्य नेत्र 25 सेंटीमीटर से निकट रखी वस्तुओं को सुस्पष्ट क्यों नहीं देख पाते, इसकी क्या रीजन है? तो इसकी आपको उत्तर लिखनी है, 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी वस्तुओं को आँख स्पष्ट रूप से दिखता है, लेकिन 25 सेंटीमीटर से कम निकट रखी वस्तुओं का प्रतिबिंब दृष्टिपटल पर स्पष्ट स्पष्ट रूप से नहीं बनता है, वस्तुओं को स्पष्ट रूप से नहीं देख पाती है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 हमारा है। क्वेश्चन नंबर 20, समतल दर्पण में बना प्रतिबिंब का साइज और आकृति कैसी होती है? समतल दर्पण में बना प्रतिबिंब का साइज और आकृति कैसी होती है? इसका आंसर हो जाएगा समतल दर्पण प्लेन मिरर द्वारा बना प्रतिबिंब। पहला प्रतिबिंब ऑब्जेक्ट के समान प्रतिबिंब का साइज होता है। प्रतिबिंब दर्पण के उतना ही पीछे बनता है जितनी दूरी पर वस्तु समतल दर्पण के सामने होती है। काल्पनिक वर्चुअल प्रतिबिंब बनता है। और कैसा प्रतिबिंब बनता है? काल्पनिक वर्चुअल प्रतिबिंब बनता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन में देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 हमारा है, एक समतल दर्पण में प्रतिबिंब बनने की क्रिया रेखा दिखावें। एक समतल दर्पण में प्रतिबिंब बनने की क्रिया रेखा दिखावें। इसकी आंसर यहाँ से आप देख सकते हैं। इस तरह से आपको यहाँ से फिगर ड्रॉ कर देनी है। आप यहाँ से इसको उतार लें, ठीक है। आपको यहाँ पे लिखना भी है, सम, समतल दर्पण है तो आपको लिखना भी है। अब इसके बाद यहाँ से आपको लिखना है नीचे, चित्र से स्पष्ट है कि ये बिंदु वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है। ए का समतल दर्पण से दूरी बराबर वन का समतल दर्पण से दूरी, ठीक है। अब यहाँ से हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 हमारा है, गोलीय दर्पण द्वारा सूर्य की प्रकाश में किसी कागज के कर्तन को कैसे जलाया जा सकता है? तो इसकी उत्तर आपको लिखनी है, इसकी आंसर हो जाएगी गोलीय अवतल दर्पण की परावर्तक सतह को सूर्य से आने वाली किरणों के सामने रखा जाता है। सूर्य से चलने वाली समानांतर किरणें दर्पण से परावर्तित होकर फोकस पर अभिसारित होती है। अगर अवतल दर्पण के फोकस दूरी, फोकस पर कागज़ के कर्तन रख दिए जाए तो यह जल उठता है, क्योंकि समानांतर किरणें एक बिंदु पर अभिसरित होती है और काफ़ी ऊष्मा उत्पन्न करती है। कागज़ का कर्तन दर्पण के फोकस पर रखने पर जलने लगता है। कहाँ जलने लगता है? दर्पण के फोकस पे रखने पे। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस। बोला कि प्रकाश क्या है? प्रकाश क्या है या प्रकाश किसे कहते हैं? तो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि प्रकाश की परिभाषा लिखें। तीनों एक ही चीज़ है, इसकी आंसर हो जाएगी दृष्टि के भौतिक अनुभूति को प्रकाश कहते हैं। प्रकाश वस्तुओं को दृश्यमान बनाता है। कोई वस्तु उस पर पड़ने वाले प्रकाश को परावर्तित करती है और वह परावर्तित प्रकाश हमारी आँखों द्वारा ग्रहण होता है, तब हमें वस्तु को देखने योग्य बनाता है। चलिए क्लियर है। अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस हमारा है कि प्रकाशिक प्रकाशिक घनत्व क्या है? प्रकाशिक घनत्व क्या है? तो इसकी आंसर हो जाएगी प्रकाशिक घनत्व का एक निश्चित संपृक्तार्थ होता है। यह द्रव्यमान घनत्व के समान नहीं है। जिस माध्यम का प्रकाशिक घनत्व अधिक होता है वह सघन माध्यम है, अन्यथा वह विरल माध्यम होगा। विरल माध्यम से प्रकाश किरण सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो यह अभिलंब की ओर मुड़ जाती है, और जब सघन माध्यम से प्रकाश की किरणें विरल माध्यम में अपवर्तित होती है तो यह अभिलंब से दूर हट जाती है। क्या हो जाती है? अभिलंब से दूर हट जाती है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस हमारा है, आभासी प्रतिबिंब क्या है? वर्चुअल इमेज क्या है? तो इसकी आंसर यहाँ से हमारी हो जाएगी किसी स्रोत से आने वाला प्रकाश परावर्तन या अपवर्तन के बाद एक बिंदु पर नहीं मिलता है, बल्कि परावर्तित अथवा अपवर्तित किरणों को पीछे बढ़ाने पर एक बिंदु पर मिले तो आभासी प्रतिबिंब बनता है। यह प्रतिबिंब हमेशा सीधा और पर्दे पर लेना असंभव है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस हमारा है, वास्तविक प्रतिबिंब क्या है? वास्तविक प्रतिबिंब क्या है? रियल इमेज क्या है? तो इसकी आंसर आपको लिखनी है, किसी स्रोत से आने वाला प्रकाश परावर्तन या अपवर्तन के बाद एक बिंदु पर मिलती है तो वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा उल्टा और पर्दे पर आसानी से लिया जा सकता है। हमारा नेत्र रेटिना पर वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। क्या बनता है? हमारे नेत्र रेटिना पर वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, गोलीय दर्पणों द्वारा परावर्तन के लिए नई कार्तीय चिन्ह पर पट्टी दर्शाइए। ठीक है, तो इसकी उत्तर हो जाएगी, आंसर हो जाएगी, बिंब सदैव दर्पण के बाईं ओर रखा जाता है। इसका अर्थ है कि दर्पण पर बिंब से प्रकाश बाईं ओर से आपतित होता है। मुख्य अक्ष के समानांतर सभी दूरियाँ दर्पण के ध्रुव से मापी जाती है। मूल बिंदु के दाईं ओर प्लस एक्स अक्ष के अनुदिश मापी गई सभी दूरियाँ धनात्मक मानी जाती है, जबकि मूल बिंदु के बाईं ओर माइनस एक्स अक्ष की अनुदिश मापी गई दूरियाँ ऋणात्मक मानी जाती है। क्या मानी जाती है? ऋणात्मक मानी जाती है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण और समतल दर्पण को छूकर एवं बिना छुए वे कैसे कैसे पहचान करेंगे? तो इसकी आंसर हो जाएगी, अवतल दर्पण को छूने पर पता चलता है कि इसका परावर्तक सतह नट होता है। उत्तल दर्पण का परावर्तक सतह उभरा होता है। समतल दर्पण का परावर्तक सतह समतल होता है। तीनों दर्पणों के फोकस के भीतर एक वस्तु पिन को बारी-बारी से रखा जाता है। जिस दर्पण में वस्तु पिन का प्रतिबिंब आभासी, सीधा और बड़ा दिखाई पड़े वह अवतल दर्पण है। जिस दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब आभासी, सीधा, छोटा दिखाई पड़े वह उत्तल दर्पण है। जिस दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब आभासी, सीधा और वस्तु के आकार के बराबर दिखाई पड़े वह क्या है? वह समतल दर्पण है। क्लियर है? यहाँ से आपको आंसर मिल गई। अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतीस।
लेंस कितने प्रकार के होते हैं? तो इसकी आंसर हो जाएगी, मुख्यतः लेंस दो प्रकार के होते हैं, उत्तल लेंस और अवतल लेंस। उत्तल लेंस में वास्तविक और आभासी दोनों प्रकार के प्रतिबिंब बनते हैं, लेकिन अवतल लेंस में केवल आभासी प्रतिबिंब बनते हैं। कैसे प्रतिबिंब बनते हैं? केवल वर्चुअल इमेज बनते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीस, लेंस की क्षमता से आप क्या समझते हैं? तो यहाँ से हमारी क्वेश्चन हो जाएगी, लेंस की क्षमता, लेंस की क्षमता से आप क्या समझते हैं? ठीक है, लेंस की क्षमता से आप क्या समझते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा, किसी लेंस द्वारा प्रकाश किरणों के अभिसरण या अपसरण करने की मात्रा को उसकी क्षमता कही जाती है। लेंस को क्षमता डायोप्टर में मापी जाती है। एक डायोप्टर उस लेंस की क्षमता है जिसकी फोकस दूरी एक मीटर है। कितनी है? एक मीटर है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतीस, उत्तल लेंस और अवतल लेंस में सचित्र अंतर स्पष्ट करें। उत्तल लेंस और अवतल लेंस में आपको अंतर स्पष्ट करना है, वो भी फिगर बनाकर। चलिए हम देख लेते हैं पहला उत्तल लेंस। उत्तल लेंस में वास्तविक और आभासी दोनों प्रकार के प्रतिबिंब बनते हैं, लेकिन अवतल लेंस में हमेशा आभासी प्रतिबिंब बनते हैं। उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहा जाता है और अवतल लेंस को अपसारी लेंस कहा जाता है। क्लियर है? अब यहाँ से हम देख लेते हैं इसका फिगर। जो हमारा फर्स्ट फिगर है यह उत्तल लेंस का है और जो सेकेंड फिगर है हमारा अवतल लेंस का है। तो फिगर नंबर इसको हम लोग वन दे देते हैं और इसको फिगर नंबर टू। तो आप इस दोनों फिगर को यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लें। क्लियर है? अगला क्वेश्चन नंबर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा बत्तीस है, लेंस में कितने मुख्य फोकस होते हैं? लेंस में कितने मुख्य फोकस होते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा, जैसा कि हम जानते हैं कि प्रकाश लेंस के दोनों ओर से होकर जा सकता है, अतः यही कारण है कि प्रत्येक लेंस में दो मुख्य फोकस होते हैं। लेंस के दोनों ओर एक एक फोकस होते हैं। क्लियर है? अगला क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तैंतीस, कौन सा लेंस वास्तविक और आभासी दोनों प्रकार का प्रतिबिंब बनाता है? कौन सा लेंस वास्तविक और आभासी दोनों प्रकार का प्रतिबिंब बनाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तल लेंस वास्तविक और आभासी दो प्रकार के प्रतिबिंब बनाता है। जब बिंब फोकस के बाहर हो तो लेंस वास्तविक प्रतिबिंब, और जब बिंब फोकस के भीतर हो तो आभासी प्रतिबिंब बनाता है। क्लियर है? तो यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस। बिना स्पर्श के उत्तल लेंस, अवतल लेंस तथा कांच के वृत्ताकार प्लेट की पहचान कैसे की जाती है? ठीक है, तो इसका आंसर हम देख लेते हैं। इसका उत्तर हो जाएगा दोनों तरह के लेंसों और कांच की प्लेट को बारी बारी से अपने हाथ से पकड़कर किसी पुस्तक के छपे पृष्ठ के निकट लाते हैं और इनसे होकर छपे अक्षरों को देखते हैं। पहला हम लोग क्या देखते हैं, यदि पुस्तक के छपे अक्षर अपने वास्तविक आकार से बड़े दिखाई पड़ते हैं तो यह उत्तल लेंस है। यदि पुस्तक के छपे अक्षर अपने वास्तविक आकार के बराबर दिखाई पड़ते हैं तो यह कांच का प्लेट है। और यदि पुस्तक के छपे अक्षर अपने वास्तविक आकार के छोटे दिखाई पड़ते हैं तो यह क्या है, अवतल लेंस है। क्लियर है? तो यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, आप वीडियो को स्टॉप करके क्वेश्चन आंसर को लिख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा है थर्टी फाइव, पैंतीस। सूर्योदय सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य रक्ताभ क्यों प्रतीत होता है? सूर्य लाल हमें क्यों दिखाई देता है? तो इसका आंसर हो जाएगा क्षितिज के समीप नीले तथा कम तरंगदैर्ध्य के प्रकाश का अधिकांश भाग कणों द्वारा प्रकीर्णन हो जाता है, इसलिए हमारे नेत्रों तक पहुँचने वाला प्रकाश अधिक तरंगदैर्ध्य का होता है। इससे सूर्योदय या सूर्यास्त के समय सूर्य रक्ताभ प्रतीत होता है। कैसा प्रतीत होता है? रक्ताभ प्रतीत होता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स।
अवतल लेंस को अपसारी लेंस क्यों कहते हैं? क्यों? अवतल लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं क्यों? इसका क्या कारण है? इसका कारण है अवतल लेंस के द्वारा समानांतर प्रकाश की किरणें आपतन के बाद अपवर्तित होकर आपस में फैलती जाती है, यानी अवतल लेंस प्रकाश के समानांतर किरणों को अपसरित कर देता है। अवतल लेंस को इसी गुण के कारण अपसारी लेंस कहते हैं। क्या कहते हैं? अपसारी लेंस कहते हैं। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, किरण क्या है? किरण किसे कहते हैं? प्रकाश के बिंदु पथ को किरण कहते हैं। किरण तीन प्रकार के होते हैं, कौन कौन? संसृत किरण पुंज, अपसृत किरण और समानांतर किरण पुंज। ठीक है, तीन तरह के किरण होते हैं। परवलयीय दर्पण संसृप्त किरण पुंज उत्पन्न करता है, उत्तल दर्पण द्वारा अपसृत किरण पुंज और समतल दर्पण द्वारा समानांतर किरण पुंज उत्पन्न होता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तीस हमारा है, पार्श्विक विस्थापन से आप क्या समझते हैं? अथवा कांच के आयताकार झिल्ली में अपवर्तन के दो किरणों को दिखावें। ठीक है, तो इसकी आंसर हो जाएगी किसी किसी स्लैब से होकर गुजरने वाली किरण के लिए आपतित किरण और निर्गत किरण एक दूसरे के समानांतर होती है। इन दोनों किरणों के बीच की लांबिक दूरी को पार्श्विक विस्थापन कहते हैं। क्या बोलते हैं? पार्श्विक विस्थापन कहते हैं। और यहाँ से आप इसकी फिगर को, वीडियो को स्टॉप करके फिगर को ड्रॉ कर लें या यहाँ से आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लें। ठीक है, क्लियर है। आप इसको, आपको इसको नामांकित भी इस तरह से करना है जिस तरह से नामांकित किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर उनचालीस हमारा है। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, विवर्तन क्या है? विवर्तन क्या है? यदि प्रकाश के पथ में रखी अपारदर्शी वस्तु अत्यंत छोटी हो तो प्रकाश सरल रेखा में चलने की बजाय इसके किनारों पर मुड़ने की प्रवृत्ति दर्शाता है। इस प्रभाव को प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। क्लियर है? अब यहाँ से हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर इकतालीस हमारा है, नई कार्तीय चिन्ह प्रपट्टी के अनुसार गोलीय लेंस में आवर्धन किस प्रकार बदलता है? तो इसकी आंसर हो जाएगी, किसी उत्तल लेंस के प्रकरण में आवर्धन जब प्रतिबिंब आभासी होता है तब धनात्मक तथा जब प्रतिबिंब वास्तविक होता है तब ऋणात्मक होता है। किसी अवतल लेंस के प्रक्रम में आवर्धन अवतल लेंस द्वारा सदैव आभासी प्रतिबिंब बनाने के कारण सदैव धनात्मक होते हैं। क्या होते हैं? सदैव पॉजिटिव होते हैं। क्लियर है? तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। स्टूडेंट, यदि आपने हमारे YouTube channel study seven point zero को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और हमारी वीडियो को ज़रूर लाइक करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।